श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपको राधा अष्टमी के व्रत की विधि बताऊंगा। श्री राधा रानी का जन्म भाद्र माह शुक्ल पक्ष की अष्टमी को हुआ, जो जगजननी भगवती श्री राधा हैं। इसी महीने में कृष्ण जन्माष्टमी भी आती है और इसी भादों के महीने में राधा अष्टमी भी आती है और श्री राधा रानी का जन्मोत्सव राधा अष्टमी कहलाता है। तो राधा अष्टमी कैसे मनाएं, श्री राधा का व्रत कैसे करें, इसके बारे में अलग अलग जगह अलग अलग तरीके से लिखा हुआ है। वो सारी विधि अपनी अपनी जगह पर ठीक है, एक भी विधि गलत नहीं है, क्योंकि देश काल के अनुसार और लोक कथाओं के अनुसार विधि थोड़ी सी बदल जाती है, लेकिन भाव ये ही रहता है कि हम उपवास करके व्रत करके श्री राधा रानी का प्रेम पा पाएं। जैसे अन्य व्रत किए जाते हैं वैसे ही ये व्रत करना है। सबसे पहले जब आप सोकर उठें तो आपके मन में खुशी होनी चाहिए, हाँ आज हमारे किशोरी जी का जन्मोत्सव है। उसके बाद आप स्नान आदि नित्य कर्म से निवृत्त हो जाएं। स्नान आदि करने के बाद राधा रानी की मूर्ति को, अगर आपके घर में युगल सरकार हैं, राधा कृष्ण दोनों हैं, तो दोनों को पंचामृत से स्नान करवाएं। फिर उनका सुंदर श्रृंगार करें। श्रृंगार करने के बाद भगवान की मूर्ति को, भगवान के श्री विग्रह को एक मंडप बनाकर उसमें षोडश दल के आकार का कमल यंत्र बनाएं, अगर बना सकते हैं तो, और उसमें युगल जोड़ी को सुंदर वस्त्र पहनाकर, सुंदर आभूषण पहनाकर उस कमल के बीच में दिव्यासन पर विराजित कर दें। इसके अतिरिक्त अगर आप स्थापित करना चाहें तो एक मिट्टी या तांबे का कलश स्थापित कर सकते हैं। उसके बाद राधा जी का षोडशोपचार से पूजन करें। राधा कृष्ण की स्थापना करके वहाँ सामने बैठ जाइए और आप जैसे पूजा करने चाहें, क्योंकि भगवान आपके हैं, पुष्प अर्पित कीजिए, फूल माला लाइए, धूप दीप कीजिए। जैसी आपकी श्रद्धा है, जैसा आपका प्रेम है, वैसे श्री राधा और कृष्ण की आप पूजा करके श्री राधा रानी की कथा का पाठ करें, जो उनके जन्म की कथा है, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और पूरे भक्ति भाव के साथ आराधना करें। थोड़ा ध्यान रखें, पूजा आप मध्याह्न के समय करेंगे, दोपहर के समय आपको पूजा करनी है और हृदय से उनकी पूजा करनी है। पूजा करने के बाद अंत में आरती गाएं। अगर आपके अंदर शक्ति है, सामर्थ्य है, तो पूरा दिन उपवास करें। अगर पूरा दिन नहीं कर सकते तो फलाहार कर लीजिए। अगर फलाहार भी नहीं कर सकते तो आप एक समय भोजन भी कर सकते हैं, एक भुक्त व्रत करें। फिर अगले दिन सुबह उठकर भक्ति भाव से श्रद्धानुसार सुहागिन स्त्रियों को या ब्राह्मणों को भोजन कराएं और उन्हें दान दक्षिणा दें और इस तरह से आप व्रत को पूरा करें। उसके बाद आपको भोजन करना है।
तो ये थी राधा अष्टमी की व्रत पूजा और विधि। इसके अतिरिक्त आपको सारा दिन जितना हो सके आप राधा रानी का कीर्तन गा सकते हैं। कोई भी भजन आपको पसंद है वो भजन दिन भर गुनगुना सकते हैं। अगर आप ये सब भी नहीं कर पाते तो आप राधा राधा श्री राधा श्री राधा सिर्फ नाम लीजिए, नाम भी आपको वो ही फल देगा। और इस व्रत का फल क्या है? जो भी विधि पूर्वक राधा अष्टमी के व्रत को करते हैं, इसको करने से मनुष्य व्रज का रहस्य जान लेता है, वो ब्रजवासी बनता है और श्री राधा जी के परिकर में वो सम्मिलित हो जाता है। जैसे गुलाब सखी एक राधा रानी के भगत थे, मुस्लिम भगत थे, वो भी राधा रानी के परिकर में सम्मिलित हो गए थे, जिसकी कथा भी मैं नीचे डाल देता हूँ। तो आप सभी को राधा अष्टमी की बहुत बहुत बधाई हो। आपके जीवन में श्री राधा और कृष्ण का प्रेम बना रहे। राधा कृष्ण आप पर कृपा करें। आप उन दोनों का ध्यान करें, पूजन करें, वंदन करें, नाम गाइए, कथा सुनिए, व्रत कीजिए, जैसा आपको अनुकूल लगे वैसा आप कीजिए। बाकी बहुत ज़्यादा आप नियम करोगे तो कुछ ना कुछ कमी रह सकती है, इसलिए श्रद्धा भाव से जितना आप कर पाओ आप उतना कीजिए। तो ये था आज का वीडियो राधा अष्टमी के व्रत की पूजा और विधि। जय जय श्री राधे।